नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, आज हम ऑनलाइन क्लासेस के अंतर्गत बीए पार्ट फर्स्ट ऑनर्स के तृतीय प्रश्न पत्र आर्थिक भूगोल के विषय में चर्चा करेंगे। पिछले वीडियो में हमने आर्थिक भूगोल की परिभाषाओं के बारे में बात की, उसके अर्थ को समझाया, उसका किस प्रकार से वो एक स्वतंत्र शाखा के रूप में विकसित हुई, उसके बारे में हमने बात की। आज हम आर्थिक भूगोल का जो विशेष क्षेत्र है, स्कोप ऑफ इकोनॉमिक ज्योग्राफी विषय पर विस्तृत चर्चा करेंगे। देखिए, प्रत्येक भौतिक, जैविक और सामाजिक आर्थिक विज्ञान का अपना दर्शन, पद्धति शास्त्र एवं कार्य क्षेत्र होता है और भूगोल का भी में भी प्राकृतिक और मानव निर्मित तथ्यों का अध्ययन किया जाता है। आर्थिक भूगोल को भी विभिन्न विद्वानों द्वारा जो परिभाषाएं दी गई उनके आधार पर सीमांकित किया गया है। इस आधार पर आर्थिक भूगोल का भी अपना एक कार्य क्षेत्र है, काफ़ी विस्तृत है प्रिय विद्यार्थी इसका कार्य क्षेत्र। यह भूतल पर मानवीय क्रियाओं द्वारा वस्तुओं के उत्पादन, विनिमय व उपभोग का अध्ययन करता है। यानी वस्तु का उत्पादन, फिर उसका विनिमय और फिर उसका उपभोग तक के भाग का इसमें अध्ययन किया जाता है। उसकी जो क्षेत्रीय विभिन्नताएं पाई जाती हैं, किस प्रकार से अलग-अलग क्षेत्रों में उनका उत्पादन होता है, विनिमय होता है, उसका उपभोग होता है, इन इस विषय के संदर्भ में भी आर्थिक भूगोल अपनी अध्ययन पद्धति को सामने लेकर के आता है। इसके विषय क्षेत्र में मानव की आर्थिक गतिविधियों के वितरणों एवं उनके विभिन्न प्रतिरूपों की क्षेत्रीय विभिन्नताओं पर प्रकाश डालने वाले कारकों एवं प्रतिक्रियाओं को सम्मिलित किया जा सकता है। इसके विषय क्षेत्र में आर्थिक भूगोल के विषय क्षेत्र को हम निम्नलिखित बिंदुओं के द्वारा अधिक विस्तार से समझ सकते हैं कि आर्थिक भूगोल के विषय क्षेत्र में किन किन चीज़ों को सम्मिलित किया गया है। यदि नंबर एक हम इसमें आर्थिक क्रियाकलापों के वितरण का इसमें अध्ययन किया जाता है। इसमें आर्थिक भूगोल के अध्ययन में आर्थिक क्रियाओं के वितरण प्रतिरूपों की सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका है। यद्यपि आर्थिक भूगोल में केवल उन्हीं आर्थिक क्रियाओं को सम्मिलित किया जाता है जो भूपृष्ठ पर ठोस रूप में दृष्टिगत होती हैं, अर्थात जो आर्थिक क्रियाएं भूतल पर अपनी कोई ना कोई छाप छोड़ती हैं, जैसे हम कृषि है, खनन है, उद्योग है, परिवहन है इत्यादि ऐसी आर्थिक क्रियाएँ जो भूतल पर भू तल पर मूर्त रूप में प्रकट होती हैं। कुछ आर्थिक क्रियाएँ ऐसी भी होती हैं जो मूर्त रूप ग्रहण नहीं करती हैं, उन क्रियाओं का भूतल पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। ऐसी आर्थिक क्रियाओं को आर्थिक भूगोल में प्रत्यक्षतः सम्मिलित नहीं किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल राजस्व यानी रेवेन्यू और कर यानी टैक्स, ऐसी ही क्रियाएँ हैं। तो इसके विषय क्षेत्र में सबसे पहले आर्थिक क्रियाकलापों के वितरण का अध्ययन किया जाता है। दूसरा जो इसका विषय क्षेत्र है वो है प्राकृतिक संसाधनों का मूल्यांकन एवं मात्राकरण, यानी प्राकृतिक संसाधनों का निर्धारण करना और वो कितनी मात्रा में है उसका निर्धारण करना आर्थिक भूगोल का विषय क्षेत्र है। आर्थिक भूगोल के अध्ययन में प्राकृतिक संसाधनों जैसे मिट्टी, जल, जीवीय संसाधन, शक्ति एवं ऊर्जा संसाधन, खनिज एवं पशु संसाधनों के मूल्यांकन एवं मात्राकरण पर विशेष बल दिया जाता है ताकि संसाधनों का पोषणीय व सतत उपयोग हो सके। तीसरा जो इसका विषय क्षेत्र है उसमें अर्थतंत्र का वातावरण से संबंध का अध्ययन किया जाता है। अर्थतंत्र तथा प्राकृतिक एवं सामाजिक वातावरण में घनिष्ठ संबंध पाया जाता है। पर्यावरण का प्रभाव अर्थतंत्र पर पड़ता है, वहीं अर्थतंत्र की प्राकृतिक पर्यावरण को प्रभावित करती है, यानी अर्थतंत्र भी प्राकृतिक पर्यावरण को प्रभावित करता है। यह एक जटिल प्रक्रिया होती है जिसमें पर्यावरण के अनेक कारक एक साथ या कभी-कभी पृथक रूप से मनुष्य की आर्थिक क्रियाओं पर प्रभाव डालते हैं। जैसे किसी स्थान पर सूती वस्त्र उद्योग की स्थापना कई पर्यावरणीय कारकों पर निर्भर करती है। जलवायु है, ऊर्जा है, जल की उपलब्धता है आदि मुख्य कारक हैं। दूसरी ओर कार्यात्मक गहनता का दबाव पर्यावरण पर पड़ता है। अतः दोनों पक्षों के मध्य एक ऐसे सम्यक एवं अनुकूल अभिष्य अंतर संबंधित ऑप्टिमम इंटरनल रिलेशन स्थापित करने का प्रयास आर्थिक भूगोल में प्रिय विद्यार्थियों किया जाता है। इसका एक मुख्य विषय है। चौथे विषय के अंतर्गत हम देखें तो स्थानीय विशेषताओं का अध्ययन आर्थिक भूगोल के अंतर्गत किया जाता है। आर्थिक भूगोल में पृथ्वी तल पर पाई जाने वाली आर्थिक क्रियाओं की स्थानीय विभिन्नताओं का अध्ययन किया जाता है, यानी विभिन्न क्षेत्रों में पृथक पृथक जो विशेषताएँ मिलती हैं उनका अध्ययन विशेष तौर पर आर्थिक भूगोल की विषय वस्तु है। इन विशेषताओं का वृहद क्षेत्र तथा संपूर्ण विश्व के संदर्भ में अध्ययन किया जाता है।
जो इसका विषय क्षेत्र है नंबर पाँच, मानवीय संसाधनों का मात्राकरण व संभावनाएँ। आर्थिक भूगोल के अध्ययन में जितना महत्वपूर्ण स्थान प्राकृतिक संसाधनों के मात्राकरण एवं वितरण प्रारूप का है, उतना ही महत्व मानवीय संसाधनों के मात्राकरण व संभावनाओं के अध्ययन का भी है। इनमें मानवीय संसाधनों का मात्राकरण व गुणात्मक दृष्टि से विश्व वितरण प्रतिरूप का अध्ययन किया जाता है। यानी कि देखिए कि आर्थिक भूगोल के विषय क्षेत्र में प्राकृतिक संसाधनों का भी निर्धारण किया जाता है और साथ में वहाँ पे कितनी जनसंख्या पाई जाती है, कि वो मात्रात्मक और गुणात्मक दृष्टि से जनसंख्या का आकलन किया जाता है। दोनों में सामंजस्य स्थापित करके और आर्थिक क्रियाओं को तेज किया जाता है। सतत विकास की विचारधारा को ध्यान में रखते हुए उन क्षेत्रों का विकास किया जाता है। ये इसका प्रमुख विषय क्षेत्र है। नंबर छः है कि आर्थिक भूगोल का एक महत्वपूर्ण पक्ष आर्थिक क्रियाकलापों एवं प्राविधिकी की अंतःक्रिया एवं तत्जनित अर्थतंत्र के स्वरूप में प्रादेशिक एवं कालक्रमिक विभिन्नताओं का अध्ययन करना है। और नंबर छः, आर्थिक भूगोल के अध्ययन क्षेत्र में सांस्कृतिक, आर्थिक भूदृश्य, आर्थिक उन्नति स्तर, स्थानिक संगठन एवं प्रादेशिक नियोजन आदि को भी सम्मिलित किया जाता है। यानी जो भूदृश्य आर्थिक सांस्कृतिक है, आर्थिक उन्नति किस स्तर की है, वो प्रादेशिक और स्थानीय स्तर पर उसका क्या संगठनात्मक ढांचा है, उस भविष्य में उसको किस प्रकार से गति प्रदान की जाए, नियोजन का क्या स्वरूप है, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए और आर्थिक क्रियाओं को संपादित किया जाता है। तो आर्थिक भूगोल के विषय क्षेत्र में इन चीज़ों को सम्मिलित करते हुए और इसके विषय का, विषय को निर्धारित किया जाता है। धन्यवाद दोस्तों, इस व्याख्यान में इतना ही। धन्यवाद।